नमस्कार दोस्तों, namaste english में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग आपके लिए लाए हैं दैनिक लर्निंग। दोस्तों ज़्यादातर लोगों को नहीं पता होता दैनिक लर्निंग होता क्या है या ये कहाँ मिलता है। उसके लिए दोस्तों आपको प्ले स्टोर से namaste english app डाउनलोड करना है और इंस्टॉल कर लेना है। और जैसे ही आप एप्लीकेशन ओपन करते हैं तो वहाँ अपर पार्ट में आपको मिलता है दैनिक लर्निंग। दोस्तों दैनिक लर्निंग का मीन्स है Daily Learning टिप्स। दोस्तों यहाँ आपको इंग्लिश ग्रामर से रिलेटेड, जनरल इंग्लिश से रिलेटेड, spoken english से रिलेटेड और कॉम्पिटिटिव एग्जाम से रिलेटेड इंग्लिश से रिलेटेड टिप्स मिलते हैं जो आपको इंग्लिश इंप्रूव करने में मदद करते हैं। दोस्तों वो आपको डेली रीड करना है और उसी को लेकर हम लोग ये लेसन आपके लिए लाते हैं। दोस्तों आज के लेसन में हम लोग सीखेंगे कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म्स यानी contractions in पॉजिटिव सेंटेंसेस। दोस्तों Contractions का मीन्स होता है शॉर्ट फॉर्म्स। दोस्तों इंग्लिश में पॉजिटिव यानी सकारात्मक सेंटेंसेस में भी शॉर्ट फॉर्म्स यूज की जाती हैं। उनका यूज किस तरह से होता है ज़्यादातर लोगों को नहीं समझ आता। आज हम लोग वही सीखने वाले हैं। जैसे अगर आपको कहना है who is, सो दोस्तों who is को शॉर्ट में हुज कहा जाता है। ऐसे ही what are को शॉर्ट में what are कहा जाता है। ऐसे ही when is को शॉर्ट में When's कहा जाता है। When is को शॉर्ट में When's कहा जाता है। ऐसे ही वेयर is को शॉर्ट में वेयर्स कहा जाता है। वेयर is को शॉर्ट में वेयर्स कहा जाता है। ऐसे ही हाउ आर को शॉर्ट में हाउ आर कहा जाता है। हाउ आर को शॉर्ट में हाउ आर कहा जाता है। Okay, how are, so how are means होता है हाउ आर. सो दोस्तों इनके सेंटेंस कैसे बनते हैं वो देख लेते हैं। जैसे who is को शॉर्ट में हुज कहा जाता है। जैसे who's his supervisor means उसका सुपरवाइजर कौन है। Who is his supervisor को शॉर्ट में कहेंगे हुज his supervisor. ऐसे ही what are को शॉर्ट में what are कहा जाता है। जैसे Ravi what are you doing here, Ravi what are you doing here का मतलब है Ravi तुम यहां क्या कर रहे हो, Ravi what are you doing here. ऐसे ही when is को शॉर्ट में When's कहा जाता है। जैसे when's your birthday, when is your birthday को शॉर्ट में कहा when's your birthday यानी तुम्हारा बर्थडे कब है। ऐसे ही वेयर is को शॉर्ट में वेयर्स कहा जाता है। जैसे तुम्हारा स्कूल कहाँ है तो उसकी इंग्लिश होगी वेयर is your school को शॉर्ट में कहेंगे where's your school, where's your school.
ऐसे ही हाउ आर को शॉर्ट में how are कहा जाता है। जैसे how are you, how are you का मीन्स है आप कैसे हो और इसे शॉर्ट में कहा जाता है how are you. सो दोस्तों, इस तरह से इन सेंटेंसेस को यूज किया जाता है। आई होप आपको समझ आया है। अगर ये लेसन आपको अच्छा लगा है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में। Till then take care.